आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप CBI CBI अक्सर सुनते रहते होंगे, कोई भी क्राइम हुआ CBI को सौंप दो, कुछ भी होता है। तो CBI है क्या, आज हम इस चैप्टर में जानेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, ध्यान रखिएगा 1963 में इसको बनाया गया था। आपको पता है CBI एकेडमी भी है, बिल्कुल गाजियाबाद में CBI एकेडमी है। तो गाजियाबाद में यहाँ पे 1996 में इस एकेडमी को बनाया गया, भैया CBI बन गया। उन्नीस में तो CBI बन गया था। याद रखिएगा ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ठीक है, ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल है। इसको संतनामम, संतनाम कमिटी ने रिकमेंड किया था ताकि करप्शन को प्रिवेंट किया जा सके, और वहाँ से फिर CBI आई है। समझ रहे हैं? पावर जो है Delhi special police establishment act जो है 1946, यहाँ से लेती है अपनी पावर ये, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट, CBI देश की सबसे इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है। करप्शन हो, क्राइम हो, कुछ भी हो, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन और CBI ये दो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन CBI इसमें टॉप पे है। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन और लोकपाल असिस्ट करते हैं CBI को, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। 2016 तक क्या क्या इनके पास था? एंटी करप्शन, कोई भी करप्शन का केस आएगा तो CBI देखेगी, कोई इकोनॉमिक ऑफेंस होगा तो भी CBI देखेगी, स्पेशल क्राइम, कोई स्पेशल क्राइम आएगा, मर्डर हो गया, कोई हाई प्रोफाइल मर्डर हो गया, रेप हो गया, वो भी CBI देखेगी, ठीक है। इंटरनेशनल पुलिस कॉर्पोरेशन डिवीजन भी है इनका, कि अगर मान लीजिए क्राइम करके कोई बाहर भाग गया तो बाहर की ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके CBI ऑपरेशन अपना चला सकती है, बाहर के ऑर्गेनाइजेशन के साथ। फिर एक इनका एडमिनिस्ट्रेट, एडमिनिस्ट्रेशन डिवीजन है, फिर डायरेक्टोरेट ऑफ प्रोसिक्यूशन है, और फिर इनकी सबसे important wing forensic science laboratory. आपने वो देखा ना असुर, असुर देखा कि नहीं आपने? वो फॉरेंसिक साइंस में ही होते हैं, ठीक है, CBI में होते हैं फॉरेंसिक साइंस में। तो फॉरेंसिक साइंस सबसे इंपॉर्टेंट है, इसीलिए काफी एडवांस्ड ऑर्गेनाइजेशन है। CBI केस को बहुत ही जल्दी सॉल्व करती है, क्यों? बहुत ही एडवांस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, इनके पास सारे मॉडर्न इक्विपमेंट होते हैं, ठीक है, और बेस्ट ब्रेन्स आते हैं। मैंने बताया ना, गाजियाबाद में CBI एकेडमी है, बाकायदा यहां पे ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाए जाते हैं, समझ रहे हैं। CBI की बात करें, दो तरीके के कोर्सेज चलते हैं, एक होते हैं शॉर्ट टर्म, ठीक है, शॉर्ट टर्म यानी कि इन सर्विस कोर्सेज, इसमें जो स्टेट पुलिस या पैरामिलिट्री फोर्सेस के जो ऑफिसर्स होते हैं उनको बुलाया जाता है, और एक होते हैं लॉन्ग टर्म बेसिक कोर्स, ठीक है। ये लॉन्ग टर्म की बात करें दोस्तों तो ये जो डीएसपी होते हैं, सब इंस्पेक्टर, कांस्टेबल्स, इनको दिया जाता है, इनको ट्रेनिंग दी जाती है, ठीक है। CBI के डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रिक्रूटमेंट भी, जैसे आप, अ, सीजीएल का आप एग्जाम दीजिए, सीजीएल में आपको CBI मिल सकता है, ठीक है, इंस्पेक्टर की जॉब होती है। उसके बाद अगर आपका रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, ठीक है, पुलिस में आपका रिकॉर्ड, आप आईपीएस बहुत ही बढ़िया, तब भी आपको CBI की पोजीशन मिल सकती है, CBI में आपको अच्छी पोजीशन मिल सकती है, समझ रहे हैं। तो दोनों तरीके से रिक्रूटमेंट CBI में होते हैं। लेकिन ये सरकार के अंदर है। सबसे बड़ी बात यह है, CBI में एक होता है डायरेक्टर, ठीक है, और एक होता है स्पेशल डायरेक्टर और एक एडिशनल डायरेक्टर, ठीक है। और ये सब सरकार के अंदर है। फिर उसके बाद नंबर ऑफ जॉइंट डायरेक्टर्स होते हैं, deputy inspector, superintendent of police, सब पुलिस और CBI साथ में मिलकर काम करते हैं। इन शॉर्ट इनका 5000 से ज्यादा स्टाफ है, 125 साइंटिस्ट है, फॉरेंसिक साइंटिस्ट, और 250 लॉ ऑफिसर्स है। इसीलिए CBI को भारत की सबसे ज्यादा, सबसे बेहतरीन इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी माना जाता है। भारत की investigating, main investigating agency is CBI. कोई भी केस होता है प्रोफाइल CBI को सौंप दो, हीरो है CBI एक तरीके से, ठीक है। अब दोस्तों ऐसा है कि जो डायरेक्टर होता है CBI का, आईजी ऑफ पुलिस होता है, समझ रहे हैं, IG of police is the director of CBI, ठीक है। उसके बाद दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट, ये जो इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्गेनाइजेशन है ना, ये वाला डिवीजन जो है, ये दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट के अंदर आता है, समझ रहे हैं। डीएसपीई इसके एडमिनिस्ट्रेशन को देखती है, समझ गए। फंक्शंस क्या है आपको पता ही है। किसी भी तरीके का केस हो, चाहे करप्शन से हो, मर्डर से हो, रेप से हो, ब्राइबरी से हो, फॉरेन एक्सचेंज से हो, इंपोर्ट कंट्रोल से हो, सेंट्रल एक्साइज, किसी भी तरीके का केस हो, इकोनॉमिक से हो, कोई पैसा लेके भाग गया हो, रैमिफिकेशन, कुछ भी हो, CBI देखती है उसे, समझ रहे हैं। अगर सरकार ने बोल दिया कि CBI, कोर्ट भी डायरेक्शन दे सकती है, कोर्ट भी बोल सकती है कि CBI को सौंप देते हैं हम केस, और सरकार के अंदर है CBI, ये देखिए इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन ही है। ये बहुत टाइम से मांग चल रही है कि CBI को आजाद करो, ठीक है ना। CBI को अक्सर केज्ड पैरेट बोला जाता है कि ये तो वो तोता है जो हमेशा पिंजरे में बंद रहता है, क्योंकि सरकार के ही निर्देशों पर काम करता है। अब प्रॉब्लम ये होती है, कोर्ट ने भी बाकायदा बोला है, इसमें आपत्ति जताई है, इसमें कई बार सरकार के खिलाफ केस आते हैं, कुछ बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट्स इन्वॉल्व होते हैं। अब अगर CBI सरकार के ही अंदर रहेगी तो उन केसेस को कैसे देख पाएगी, है ना। तो इसीलिए दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट आया, लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013। इसने DSPE, Delhi special police establishment act जो है ना, मैंने आपको अभी बताया था ना, डीएसपीई बहुत इंपॉर्टेंट है। CBI अपनी पावर, ये डीएसपीई जो, जो कि 1946 से आया था, यही सही अपनी ताकत लेती है। यहां पे डीएसपीई में, दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट में जो प्रोविजन है वो CBI के पास भी है, ताकत पूरी यहां से आती है। तो इस एक्ट को 2013 में अमेंड किया गया। इसमें, इसके अमेंडमेंट में क्या था? अपॉइंटमेंट, कैसे अपॉइंट किया जाएगा यहां पे CBI को? सेंट्रल गवर्नमेंट CBI के डायरेक्टर को अपॉइंट करेगी, और सेंट्रल गवर्नमेंट का हस्तक्षेप हो गया अब इसमें तो, ठीक है। कैसे अपॉइंट करेगी? तीन मेंबर की कमेटी बनाई जाएगी। फिर से देख लीजिए, तीन मेंबर की कमेटी, हम नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज देख रहे हैं, फिर तीन मेंबर की कमेटी आ गई। तीन मेंबर की कमेटी, कमेटी का हेड कौन होगा? कौन हो सकता है? पॉज करिए, कौन हो सकता है? मैंने आपको पिछली बार भी बताया था, प्राइम मिनिस्टर। सारी इस जो नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उन सारी कमिटीज का जो हेड होगा जो नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज के मेंबर्स को अपॉइंट करेगा, कमेटी अपॉइंट करती है, बाद में प्रेसिडेंट को रिकमेंड करेगी। कमेटी का जो हेड होगा वो प्राइम मिनिस्टर ही होगा। दूसरा लीडर ऑफ ऑपोजिशन जो लोकसभा में है, और तीसरा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या फिर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। समझ रहे हैं? तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट इस तरीके से डायरेक्टर ऑफ CBI को अपॉइंट करती है। 2013 में दिया गया। 2013 में जो लोकायुक्त एक्ट आया, बाकायदा उसमें 1946 के ये डीएसपीई एक्ट को अमेंड किया गया, चेंज किया गया। समझ रहे हैं? एक अमेंडमेंट और था कि सेंट्रल गवर्नमेंट एक एसपी रैंक के ऑफिसर को भी अपॉइंट करेगी। अब उसके लिए भी एक कमेटी बनाई जाएगी, उसमें कौन होगा? सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, उसका चेयरपर्सन, विजिलेंस कमिश्नर्स और सेक्रेटरी ऑफ होम मिनिस्ट्री। समझ रहे हैं? तो ये, ये बेसिकली इसका अपॉइंटमेंट है जो कि 2013 में थोड़ा सा बदला इसका ढांचा। लेकिन वही चीज है ना कि अगर सर CBI को कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट केस आता है तो उसको सरकार की परमिशन लेनी पड़ती है, ठीक है? बिना सरकार की परमिशन के CBI काम नहीं कर पाएगी, तो इसीलिए CBI को अक्सर केज्ड पैरेट बोला जाता है। अच्छा चलिए मैं इसमें आपको एक और चीज बताता हूं, वो चीज मैं इसमें इंक्लूड नहीं की है, चलिए मैं बता ही देता हूं। मोटो क्या है? मोटो, मिशन और विजन क्या है CBI का? Motto is industry impartiality and integrity. Mission Bharat के संविधान को अपहोल्ड करना, भारत को, भारत संविधान से चलता है और भारत को उसी तरीके से चलाना, संवैधानिक तरीके से चलाना, यह CBI का मिशन है। और इन्वेस्टिगेशन की डेप्थ तक जाना, समझ रहे हैं? और उसके बाद, अ, यहां पे मोटो मिशन की बात हो गई। विजन क्या है? कहीं पे भी करप्शन हो रहा है, कोई पे भी हाई टेक्नोलॉजी क्राइम हो रहा है, साइबर क्राइम हो रहा है, ठीक है, कहीं पे भी प्रॉब्लम हो रही है, कोई वॉर हो गया है, नेशनल और, अ, ट्रांजिशनल ऑर्गेनाइज्ड क्राइम हो रहा है कहीं पे, उसको देखे CBI इन्वेस्टिगेट करे और उसके बाद फिर अरेस्ट करे। ह्यूमन राइट्स को भी प्रिवेंट करती है, कहीं ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है तब भी CBI को केस दिया जा सकता है, ठीक है। तो I hope अब आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब तो आप मतलब CBI आपको समझ में आई है ना, कोई दिक्कत नहीं। So this was all about CBI, छोटा सा चैप्टर था। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.